वुमेन और साउथ अफ्रीका के मैच खेला जाने वाला है दोस्तों। तीसरा और फाइनल ओडीआई मैच है जो कि दोस्तों already South Africa team win कर चुकी है। ठीक है, पाकिस्तान की तरफ से इस मैच में आपको चेंजेस होते हुए दिखेंगे। फातिमा साना जैसे कि लास्ट मैच में अच्छी नॉक खेल के गई सिक्सटी नाइन रन की, लेकिन इंजरी के कारण आज आपको वो चेंज होते हुए दिख सकती है। इसके अलावा भी दोस्तों पाकिस्तान ऑलरेडी सीरीज हार चुकी है और साउथ अफ्रीका विन हो चुकी है, तो दोनों टीम अपने नए नए प्लेयर्सों को आज मौका दे सकती है और इसमें आपको चेंजेस होते हुए दिखेंगे दोस्तों। यहाँ पर ऑलरेडी मैंने तीन टीमों क्रिएट कर रखी है grand league point of view से, और तीनों की तीनों टीमों में मैंने कोशिश करी है पाकिस्तान के फेवर में टीम बनाने के लिए, क्योंकि ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, थोड़ी सी रिस्की टीम आपको बनानी पड़ेगी और थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोच के आपको टीम क्रिएट करनी पड़ेगी। साउथ अफ्रीका के फेवर में हर कोई टीम बनाने वाला है, लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा अलग हटके दोस्तों पाकिस्तान के फेवर में टीम लेके चला हूँ। ठीक है, आप चाहो तो कुछ टीमों साउथ अफ्रीका के फेवर में ज़रूर बना सकती हो। ठीक है, यहाँ पर अपन सारे के सारे प्लेयरों के बारे में बात करने वाले हैं, कौन कौन से प्लेयर आज परफॉर्मेंस दे सकते हैं अच्छी, जिनसे आप एक्सपेक्टेशन रख सकते हो, उन पर भी फोकस करेंगे और जो नए नए प्लेयर्स आने वाले हैं उन पर भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा ज़रूर देख लेना। सबसे पहले दोस्तों इन दो प्लेयरों के बारे में बात करें तो इन दोनों का सिलेक्शन जो है पंचानवे परसेंट से भी ऊपर है, और अगर कैप्टन वाइज देखा जाए दोस्तों तो पचपन परसेंट के करीब लोगों के कैप्टन है नडाइन डिक्लर्क, और बाकी के बीस एक तीस बाईस परसेंट पच्चीस परसेंट के सिलेक्शन है कैप्टन के लिए मरिजाना काप। और ये दोनों highly percent of selected player है जो कि कैप्टन और वाइस कैप्टन लोगों ने क्रिएट करी हुई है। बट कुछ टीम ऐसी ज़रूर आप क्रिएट करिएगा जिनमें आप इन पर रिस्क ले सको। अगर दोस्तों आज के मैच में मैं ग्यारह टीमों के साथ इस मैच में खेलने का सोच रहा हूँ और ग्यारह में से दोस्तों मेरी टीम में दो से तीन ऐसी टीम ज़रूर रहेगी जिनको जिनमें मैं इनको ड्रॉप करने की रिस्क लूँगा, और बाकी लगभग आ, मतलब मान के चलना आठ एक टीमों में ये फिक्स मेरी रहने वाली है। और बहुत कुछ टीमों में कैप्टन भी बनाऊंगा, कुछ टीमों में एज ए नॉर्मल प्लेयर भी लेके चलूँगा। और grand league point of view से आपको कुछ ऐसे डिफरेंशियल प्लेयर बताऊंगा जो कि आप इनकी जगह पे प्रीफर कर सकते हो, जो आज आपको अच्छा परफॉर्मेंस देके ग्रैंड लीग विन कराने में हेल्प कर सकता है। दोस्तों अभी जो स्क्रीन पे तीन प्लेयर देख रहे हो, इन तीनों का सिलेक्शन जो आता है पचहत्तर परसेंट से पंचानवे परसेंट के बीच में है दोस्तों। ये तीनों हाईली सिलेक्टेड प्लेयर हैं, जिसमें आलिया रियाज दोस्तों ऑलराउंडर है जो कि अभी तक बैटिंग में अच्छा करके आ रही है और साथ ही साथ बॉलिंग में दोस्तों ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी रही है। बट मेरे हिसाब से अगर पाकिस्तान चेस करता है और अगर वन साइडेड विन करेगा दोस्तों, साउथ अफ्रीका ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाई तो हो सकता है इनको बैटिंग ना मिल पाए और बॉलिंग में भी इतने ज़्यादा ओवर ये नहीं करती है दोस्तों। तो उस कंडीशन में आप ग्रैंड लीग में कुछ टीमों में इनको ड्रॉप कर सकते हो, रिस्क ले सकते हो। ग्यारह टीमों का एग्जांपल लेके बताता हूँ आपको कि आप इनको कितने टीमों में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों इनको छः से सात टीमों में आप ले सकते हो बिल्कुल, और बाकी कुछ टीमों में ज़रूर रिस्क लीजिएगा ड्रॉप करने की। सुने लूस फर्स्ट मैच में शतक मार गए, जिसके कारण से इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है दोस्तों। बट हर मैच में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि केवल बैटिंग कर रही है, अगर जल्दी आउट हो गई तो हो सकता है कि पचहत्तर परसेंट से ऊपर सिलेक्टेड प्लेयर फ्लॉप हो जाए और इनकी जगह पर दोस्तों जो पाँच परसेंट से नीचे वाली प्लेयर है वो चल गई तो आपको ग्रैंड लीग में विन करवा सकती है। तो यहाँ पर इनकी जगह कोई डिफरेंशियल प्लेयर आपको सजेस्ट करूंगा जिनको आज आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। हालांकि सारी टीमों में ड्रॉप नहीं करना है, इनको भी दोस्तों अपन पाँच से सात टीमों में लेके चलेंगे, बाकी टीमों में अपन रिस्क ले सकते हैं इन पे। आयोबाना खाका दोस्तों लास्ट टेस्ट में तीन विकेट ले गई, जिस कारण से इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है। बट मेरे हिसाब से दोस्तों स्पिनरों को वुमेन्स के मैचेस में और इस venue पे ज़्यादा मदद भी लेने वाली है, तो ये मेरे हिसाब से मुझे इस match में इतनी इंपॉर्टेंट नहीं लग रही। बट अगर आप लेना चाहो बिल्कुल ले सकते हो, क्योंकि पिचहत्तर परसेंट लोगों ने लेके बैठे हुए हैं। फर्स्ट match में दोस्तों विकेटलेस गई थी, तब इनका सिलेक्शन पंद्रह परसेंट था, लेकिन दूसरे match में तीन विकेट लेने के बाद बहुत हाईली सिलेक्टेड हो चुकी है। मैंने आपको बताया भी था फर्स्ट सेकंड match का जब वीडियो बनाया था कि मासाबाता क्लास विकेटलेस गई है, इस match में इंपॉर्टेंट हो सकती है, और तीन विकेट वो उस match में निकाल के ले गई थी दोस्तों। ठीक है, तो ऐसे डिफरेंशियल प्लेयरों को आप ट्राई करा करो। अब ऑलरेडी तीन विकेट ले जा चुकी हैं, तो इस match में मुझे चलने की पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम लग रही है, तो मैं अपनी कम टीमों में को ट्राई करूंगा। आप लेना चाहो बिल्कुल ले सकते हो सेफ जाने के लिए दोस्तों। पचास परसेंट से पचहत्तर परसेंट के बीच में दोस्तों ये सात player आते हैं, जिनमें कौन कौन से player इंपॉर्टेंट रहेंगे वो अपन देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर अपन बात करें मुनीबा अली की, तो विकेट कीपिंग सेक्शन में बेस्ट ऑप्शन है। बस ये है कि अभी ये विकेट कीपिंग नहीं कर रही है, विकेट कीपिंग इनकी तरफ से दूसरी player कर रही है, सो एक्स्ट्रा पॉइंट आपको उसके नहीं मिल पा रहे। सिदरा नवाज कर रही है विकेट कीपिंग और सामने वाली team से सिनोलो जाफ्ता कर रही है। लास्ट में जीरो मतलब कम स्कोर पे आउट हुई थी, पॉइंट बहुत कम दिला रही थी और दोनों विकेट कीपरों ने कैचेस स्टंपिंग के अच्छे पॉइंट दिला दिए। सो इनसे ज़्यादा आ, मतलब पॉइंट दिला गई और अब इस कारण से इनका सिलेक्शन थोड़ा सा घट चुका है। बट मेरे हिसाब से one of the best batsman है पाकिस्तान team की, बिल्कुल इनको इस match में ट्राई कर लेना दोस्तों। ना लॉरा वोल्वार्ट काफ़ी कंसिस्टेंट रहती है, अच्छी पारियाँ खेल रही है और अच्छे फॉर्म में भी दिख रही है, बिल्कुल ले सकते हो सेफ जाने के लिए। तजमिन ब्रिट्स भी अच्छी कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्मेंस दे के चल रही है दोस्तों। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, फर्स्ट match में क्या होता है, नासरा संधू दो विकेट मेडन ओवर डाल के गई थी और बहुत सारे पॉइंट ये दिला रही थी, और दूसरे match में क्या हुआ, विकेटलेस गई, फ्लॉप गई। ठीक है, तो ऐसा बहुत सारे प्लेयरों के साथ होता है दोस्तों जो पहले match में अच्छा परफॉर्मेंस गए, दूसरे match में बुरी तरीके से फ्लॉप हो गए हैं, और जो player फ्लॉप हुआ है वो दूसरे match में अच्छा कर जाता है, तो वही player अपने को ग्रैंड लीग में विन करवाते हैं। तो मेरे हिसाब से आज के match में नासरा संधू आपके लिए अच्छी ग्रैंड लीग वाली player है, बिल्कुल ट्राई करके चलना। और विकेट टेक नेचर के बॉलर है, पूरे दस ओवर डालेंगे, स्पिनर है, venue भी इनको मदद करेगी दोस्तों। एन अलावा लास्ट मैच में कुछ खास कर नहीं पाई, ये भी इस match में इंपॉर्टेंट रह सकती है। और मासोबाता खालास और आयोवाना खाका दोस्तों, ये दोनों पेसर इस venue के हिसाब से ठीक ठाक player हैं, लेकिन लास्ट से परफॉर्मेंस करके गई, चूंकि इस कारण से अब सिलेक्शन हाई हो चुका है। सो जो जो सेफ जाना चाहते हो वो ले सकते हो, और जो ग्रैंड लीग में थोड़ी सी रिस्क लेना चाहते हो वो डिफरेंशियल प्लेयरों को आप ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों मासाबाता क्लास का फॉर्म इतना कुछ खास नहीं चल रहा था, लेकिन लास्ट में परफॉर्मेंस आ गई इनकी तरफ से, क्योंकि पाकिस्तान बुरी तरीके से कॉलेप्स हो गई, लेकिन हर match में पाकिस्तान इस तरीके से कॉलेप्स नहीं होगी, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। साथ ही साथ आयोबाना खाका का बताऊं तो पिछले आठ मैचों में विकेट लेस गई थी और लास्ट इसमें दो विकेट निकाल गई दोस्तों, ठीक है। और उसके पहले वाले match में भी ज़रूर एक विकेट निकाले थे, लेकिन उसके पहले के आठ मैचेस विकेट लेस गई थी, तो ध्यान रखो इतने कोई खास फॉर्म में नहीं है, बट ग्रैंड लीग में आ, ऐसे प्लेयरों पर आप रिस्क ले सकते हो। और डिफरेंशियल player आपको मैं बताऊंगा जिनको आप उनकी जगह पे प्रीफर कर सकते हो। निदा दार काफ़ी कंसिस्टेंट रहती है और बैटिंग बॉलिंग दोनों में अच्छे पॉइंट दिलाती है, बट इस सीरीज़ में बुरी तरीके से फ्लॉप गई है, इस कारण से सिलेक्शन बहुत कम हो गया है। लेकिन मेरे हिसाब से कैप्टन के लिए भी अच्छी पिक है, बिल्कुल आप इनको कैप्टन ट्राई कर सकते हो पाकिस्तान team की तरफ से। दोस्तों ये ऐसी चार player है जिनका सिलेक्शन जो आता है वो आता है दस परसेंट से लेकर पचास परसेंट के बीच में। यहाँ पर दोस्तों बिस्मा मरूफ का सिलेक्शन बहुत ही ज़्यादा कम हो चुका है, मात्र चौदह परसेंट लोगों ने team में लिया है। बट ये काफ़ी कंसिस्टेंट बैट्समैन है और पहले तो बॉलिंग भी करती थी, अभी कुछ टाइम पहले से बॉलिंग करना इन्होंने बंद करा है। तो आलिया रियाज को जिनको पचहत्तर परसेंट से ऊपर लोगों ने ले रखा है, तो मेरा सजेशन रहेगा ग्रैंड लीग में ऐसे डिफरेंशियल प्लेयरों को ट्राई करो, बहुत ही अच्छी है ये। और बैटिंग में आलिया रियाज से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है दोस्तों ये, ठीक है। बस फॉर्म में नहीं है, बट ये कभी भी अच्छे फॉर्म में आ सकते हैं, बैटिंग ऑर्डर भी इनका काफ़ी अच्छा है। तो ऐसे ऐसे डिफरेंशियल प्लेयरों को लो जिनका सिलेक्शन बहुत कम है। सादिया इकबाल बहुत कंसिस्टेंट विकेट टेकर बॉलर है, लास्ट match में ही खेली थी, दो विकेट निकाल गई, उसके पहले नहीं खेली, जिस कारण से पॉइंट कम है, इस कारण से उनका सिलेक्शन भी काफ़ी कम है। तो अयावाना खाका ले रहे हो, मासावाता क्लास ले रहे हो पचास परसेंट से ऊपर वाले प्लेयरों को, तो उनके कंपेरिजन में ग्रैंड लीग खेल रहे हो, थोड़ी सी रिस्क ले हो, तो इन प्लेयरों को ट्राई करो जो कि ज़्यादा अच्छी बेहतर परफॉर्मेंस आपको दे सकती है। तो ग्रैंड लीग में मेरा सजेशन रहेगा कि सादिया इकबाल को आप ज़रूर ट्राई करना, मेरी कुछ टीमों में कैप्टन भी रहने वाली है ग्रैंड लीग के हिसाब से। इसके अलावा सिनालो जाफ्ता निवाज, इनका सिलेक्शन दोस्तों ठीक ठाक हो चुका है, इनका पैंतीस परसेंट हो चुका है, इनका ग्यारह परसेंट है, लेकिन ये केवल आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट दिला सकते हो। बैटिंग से इनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा क्योंकि इतने अच्छे बैट्समैन दोनों नहीं है। मोनिया वाली बेस्ट ऑप्शन है, उनके साथ ही जाइएगा, मेरे सजेशन अगर रहे ले हो तो, क्योंकि काफ़ी कंसिस्टेंट बैट्समैन है, प्लस ओपन भी कर रही है, ये भी एक एडवांटेज उनके पास रहेगा। दोस्तों ये कुछ player है जिनका सिलेक्शन हो चुका है दस परसेंट से भी नीचे और अच्छे player है। इनमें अच्छे प्लेयरों की बात करूं दोस्तों तो यहाँ पर सीदरा अमीन सबसे पहले अच्छी कंसिस्टेंट player है, ओपन कर रही हैं, बहुत ही कम सिलेक्टेड है, जरूर ट्राई कर लेना। आलिया रियाज को ले रहे हो तो कुछ टीमों में आलिया रियाज को ड्रॉप करके इनको ट्राई कर लेना दोस्तों, काफ़ी अच्छी player है और आपको अच्छी पॉइंट दिला सकती है। मेरी एक team में दोस्तों कैप्टन भी मैंने इनको क्रिएट कर रखा है। लॉरा गुडोल की बात करूँ, ये भी ठीक ठाक player है, कुछ टीमों में रिस्क ले सकते हो जैसे कि लॉरा वोल्ड्रोट, तजमिन ब्रिट्स को ड्रॉप कर रहे हो, सुने लूज जो कि दोस्तों इनसे भी नीचे बैटिंग कर रही है, वन साइड team बना रहे हो तो आप इनको प्रीफर कर सकते हो। लास्ट में इन्होंने सुने लूज से भी अच्छे पॉइंट दिलाए थे, तो उस तरीके से ग्रैंड लीग में कुछ बड़े प्लेयरों को ड्रॉप करके ऐसे डिफरेंशियल प्लेयरों को ट्राई करोगे तो ग्रैंड लीग में आपकी रैंक बहुत ऊपर लग जाएगी अगर ये चलते हैं तो दोस्तों। इसके अलावा सीदरा समाज लास्ट में जीरो पे आउट हुई है, ठीक ठाक player है, बिल्कुल ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में कुछ एक टीमों में। सपोज ग्यारह team बना रहे हो दोस्तों तो एक दो टीमों में लेके चल सकते हो, एक दो टीमों में थोड़ी सी ऐसी बिगाड़ सकते हो आप इन प्लेयरों को लेके, बट अगर ये चल गए तो आपको वही team ग्रैंड लीग में फर्स्ट रैंक पे ला सकती है और लाखों रुपए आराम से विन करवा सकती है। दिल्ली में टक्कर स्पिनर है, लास्ट में विकेट लेस गई है, इस match में इंपॉर्टेंट रहेंगे, ज़रूर ट्राई करना इनको, क्योंकि अगर पेसर्स को विकेट नहीं मिले तो team इनके पास आएगी और ये आपको दो से तीन विकेट ले गई तो ग्रैंड लीग में बहुत ऊपर पहुंचा सकती है, मात्र सात परसेंट सिलेक्शन है।
डियाना बेग आज आ सकती है फातिमा साना की जगह पे और नई player जो भी आती है ज़रूर ग्रैंड लीग में ट्राई करा करो। मैक्सिमम टाइम चलती है और आपको अच्छे प्रॉफिट दिला के जाती है। यू हनी अच्छी विकेट टेकर बॉलर है, स्पिनर है, इस venue पर अच्छा कमाल कर सकती है। अगर पाकिस्तान वन साइडेड विन करेगी तो ये दो से तीन विकेट निकाल जा सकती है और ग्रैंड लीग में आपको बहुत अच्छा विन करा सकती है। मात्र चार परसेंट के करीब सिलेक्शन है, ग्रैंड लीग point of view से उतनी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। तो यहाँ पर अपन ने सारे प्लेयरों के बारे में बात करा, कौन कौन से प्लेयरों का क्या रोल रह सकता है, किसको आप कितनी टीमों में ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग के हिसाब से आपको कंपेरिजन करके भी बताया कि किस बड़े player पर रिस्क लेके इन प्लेयरों को आप ट्राई कर सकते हो। अब मैं आपको तीन अपनी ग्रैंड लीग की team बताने वाला हूँ जिनके साथ मैं जाने वाला हूँ दोस्तों आज, और इनमें अगर कुछ चेंजेस होगा तो आपको Telegram पे अपडेट मिलेगा। Telegram पे आप नहीं जुड़े हो जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। यहाँ पर दोस्तों पहली team बनाई है पूरी की पूरी पाकिस्तान के फेवर में, और ये team तभी लगानी है अगर पाकिस्तान चेस करता है तो। सपोज साउथ अफ्रीका कम स्कोर पर रह जाता है और पाकिस्तान के बॉलर्स अच्छा कर जाते हैं तो टॉप ऑर्डर के दो बैट्समैन धीरे धीरे खेल के ही match को विन करवा सकते हैं। और ये दोनों ऐसे बैट्समैन है जो कि काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट रहती हैं दोस्तों, तो इस कारण से इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करा है। सेकेंड जो T20 match हुआ था इन दोनों टीमों के बीच में, उसमें दोस्तों मेरी कैप्टन सिदरा अमीन थी और लगभग मेरी ग्रैंड लीग लग ही गई थी। बस लास्ट में क्या हुआ था, आलिया रियाज बहुत अच्छा खेल गई, थर्टी प्लस स्कोर बना गई, इस कारण से मैं थोड़ा सा नीचे हो गया। फर्स्ट पे चल रहा था पंद्रह सौ लोगों में, तो वो सेकेंड और थर्ड पे आ गया था दोस्तों। बट सिदरा अमीन को इसलिए मैंने फिर से कैप्टन ग्रुप में ट्राई करा है क्योंकि इन्होंने एक बार मेरे को ग्रैंड लीग के बहुत करीब पहुंचाया है, ठीक है। इसके अलावा लॉरा वोल्वार्ट है, सुना लूस है, तजमिन ब्रिट्स है इस team में और मरिजाना का आपको ले रखा है। और यहाँ पर मैंने पंचानवे percent select highly selected player Nadine de Klerk पे लिस्ट लिया, जिनको पचपन परसेंट लोगों ने ऑलरेडी कैप्टन बना चुके हैं, ठीक है। क्योंकि कंटिन्यूसली दो मैचों से डेढ़ डेढ़ सौ प्लस पॉइंट दिला रही है और हर match में हर player इतना अच्छा नहीं करता है, कभी ना कभी तो फ्लॉप होगा, तो वही रिस्क लेके वही चीज़ को सोच के इस team में ड्रॉप करा है और कुछ डिफरेंशियल प्लेयरों को ट्राई करा है। इस team में आप देखोगे मेरे team में बहुत सारे डिफरेंशियल player हैं। एक तो सादिया इकबाल डिफरेंशियल है, डियाना बेग डिफरेंशियल है, यू हनी डिफरेंशियल है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों मुनीब अली भी को भी बोल सकते हो कि कैप्टन के रूप में, वाइस कैप्टन के रूप में काफ़ी डिफरेंशियल ऑप्शन है। सिदरा अमीन मात्र चौदह परसेंट सिलेक्शन है, ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है, इनको सीधे सीधे कैप्टन बना दिया। अगर ये player चल गई तो मान के चलना ग्रैंड लीग आराम से लगेगी आपकी इस team के साथ में। दूसरी team देख लो, दूसरी team थोड़े सा सेफ साइड कर गया हूँ, बॉलरों को ले लिया है जो मेन मेन बॉलर है। यहाँ पर आलिया रियाज को भी एज एंड बैटिंग बॉलिंग दोनों के बैकअप के रूप में ट्राई करा है। कैप्टन और वाइस कैप्टन इस team में बिल्कुल सेफ कर लिए और बॉलर्सों को अपनी टीमों में बढ़ा के ये team मैंने क्रिएट करी है grand league point of view से दोस्तों, ठीक है। तीसरी team देख लो, तीसरी team से पहले Telegram को जरूर ज्वाइन कर लेना और यहाँ पर वीडियो को लाइक नहीं करो, लाइक भले ही मत करो लेकिन पूरा वीडियो जरूर देख लिया करो ताकि ग्रैंड लीग खेलो तो आपको कुछ नए प्लेयर्स समझ में आ सके जिसको लेके आप team बना सको दोस्तों। तीसरी team देख लो, तीसरी team में क्या कर रखा है, स्पिनरों को ध्यान में रखा है, पाकिस्तान के बॉलरों को ध्यान में रखा है। सादिया इकबाल लास्ट में दो विकेट निकाल के गई, कैप्टन ट्राई किया है, नासरा संधू को वाइस कैप्टन ट्राई करा है। यू हनी है, निदा दर है, नडाइन डी क्लर्क मरिजाना का मलाबा को लिया है एज एन स्पिनर के रूप में, सुने लूज है, आलिया रियाज, सिदरा अमीन और मुनीब अली को team में ट्राई करा है। यहाँ पर दोस्तों टॉप ऑर्डर के दोनों बैट्समैनों को कॉलिप्स हटाया है साउथ अफ्रीका की तरफ से, और पाकिस्तान की तरफ से भी बिस्मा मरूफ पे रिस्क लिया है, उनकी जगह आलिया रियाज रखा है। सिदरा अमीन अपने डिफरेंशियल रहेंगी, यू हनी और सादिया इकबाल भी डिफरेंशियल रहेंगी। कैप्टन वाइस कैप्टन भी थोड़े से रिस्की ही ट्राई करें। ग्रैंड लीग की team बना रहे हैं, थोड़ी बहुत रिस्क लेके team क्रिएट करनी पड़ेगी, तब जाके दोस्तों अपन की ग्रैंड लीग लग पाएगी। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर सकते हो, बट शेयर ज़रूर कर देना, जो आपका दोस्त अगर ग्रैंड लीग खेलता हो तो उसको काफ़ी हेल्प होगी इस वीडियो की मदद से।